एस्पायर कर अपने जज्बे को तू फायर कर, एस्पायर कर।
अस्सलाम वालेकुम students, welcome to Aspire online classes. मैं हूं आपका मैथमेटिक्स टीचर इरशाद इमरान। आज हम लेक्चर नंबर 38 में डिस्कस करने जा रहे हैं एक्सरसाइज 3.5 का क्वेश्चन नंबर 1 और क्वेश्चन नंबर 2 का सिर्फ फर्स्ट पार्ट। तो आप देख सकते हैं क्वेश्चन नंबर 1 में लिखा हुआ है solve the following system of linear equations by Cramer rule. बहुत ही सिंपल मेथड से ये नाइन्थ क्लास में भी आप लोगों ने सॉल्व किया हुआ है, पर वो दो इक्वेशंस के दरमियान, यहाँ पे थ्री इक्वेशंस के दरमियान है। तो स्टूडेंट आप लोगों को ये तीन इक्वेशंस दी हुई हैं जिसमें एक्स वाई जेड आप लोगों को वेरिएबल नजर आ रहा है और इक्वल के दूसरे साइड आप लोगों को ये बी मैट्रिक्स की वैल्यू है। तो स्टूडेंट सबसे पहले आप लोग इसको, ये जो क्वेश्चन दिया हुआ है इसको मैट्रिक्स फॉर्म में लिख लें। आप लोग को नजर आ रहा है ये क्या है, टू। इसके सोल्यूशन में आप देख सकते हैं कि ये क्या आप लोग के पास नजर आ रहा है, टू टू वन, यहाँ पे three minus two and minus two, next आ जाता है फाइव वन एंड माइनस थ्री। ये आप लोग के पास क्या बन गया, ए मैट्रिक्स। नेक्स्ट आप लोगों के पास क्या आ जाता है, यहाँ पर ये एक्स, यहाँ पर क्या आ जाता है वाई, यहाँ पे जेड, और इक्वल के यहाँ पर जो आपके पास मैट्रिक्स आ जाता है वो थ्री वन एंड टू। तो स्टूडेंट ये आप लोगों के पास ए मैट्रिक्स है, ये एक्स मैट्रिक्स है और ये इक्वल और ये बी मैट्रिक्स। बेसिकली ये क्रैमर रूल है। क्रैमर रूल में सारे के सारे डिटर्मिनेंट निकाले जाते हैं। सबसे पहले हम ए का डिटर्मिनेंट निकालेंगे। स्टूडेंट ये मैं बता दूं ये एक्स का कॉफिशिएंट्स है, ये आप लोगों के पास वाई का, और लास्ट में ये जो है आपके पास जेड का, और ये आपके पास बी मैट्रिक्स की वैल्यूज है। तो स्टूडेंट सबसे पहले हम क्या करेंगे, ए मैट्रिक्स का डिटर्मिनेंट, here ए का डिटर्मिनेंट आपको नजर आ रहा होगा two two one three minus two minus two five one and minus three. तो स्टूडेंट आप इसको एक्सपेंड कर दें फर्स्ट रो से, तो आप लोगों को नजर आएगा टू आपके पास बाहर, वो रो और वो कॉलम, माइनस टू को माइनस थ्री से करें सिक्स, माइनस फार्मूले का आता है पर माइनस टू को वन से करें तो plus two, minus two as it is क्योंकि हम माइनस फार्मूले का two as it is, first row second column छोड़ दें तो थ्री को माइनस थ्री से करें माइनस नाइन और माइनस टू को अगर आप फाइव से करें तो प्लस टेन हो जाएगा क्योंकि एक नेगेटिव फार्मूले का, plus one as it is. आप देख सकते हैं ये फर्स्ट रो और लास्ट कॉलम आप छोड़ देंगे तो थ्री प्लस टेन बनता है। तो स्टूडेंट इसको मजीद सिंप्लीफाई करें तो सिक्सटीन माइनस टू प्लस का थर्टीन और ये किसके बराबर है ट्वेंटी सेवन के, और ये नॉट इक्वल टू जीरो। अगर ये जीरो आ जाए तो फिर इसका सोल्यूशन एग्जिस्ट नहीं करेगा, ए का डिटर्मिनेंट अगर जीरो। इसके अलावा आगे आप जितनी भी वैल्यूज निकालेंगे उसमें अगर कोई जीरो आए तो उससे कोई फर्क नहीं पड़ता, पर ए का डिटर्मिनेंट जीरो नहीं होना चाहिए। स्टूडेंट सबसे पहले हम एक्स की value, therefore solution is possible, ये मैंने आपको बता दिया है। Now by Cramer rule सबसे पहले एक्स निकालना, तो स्टूडेंट सुन लें, एक्स निकालने के लिए एक्स के जो कॉफिशिएंट है वो आप नहीं लिखेंगे, उसकी जगह आप बी के कॉफिशिएंट, ये नजर आ रहा होगा ये एक्स के कॉफिशिएंट के बजाय मैंने यहाँ पे किसके कॉफिशिएंट लिखे हैं, बी मैट्रिक्स के कॉफिशिएंट लिखे हैं। तो आप देख सकते हैं ये जो आपके पास वैल्यूज है। स्टूडेंट आपने क्या करना है, इसको डिवाइड करना है ए के डिटर्मिनेंट पे, तो ए का डिटर्मिनेंट तो 27 है, तो आप आप इसको एक्सपेंड करें तो थ्री बाहर फर्स्ट रो फर्स्ट कॉलम छोड़ देंगे, माइनस टू को माइनस थ्री से किया तो सिक्स और माइनस फार्मूले का, माइनस टू को वन से करें प्लस टू, बेसिकली माइनस फार्मूले का। नेक्स्ट आ जाता है थ्री के बाद टू, तो माइनस फार्मूले का two as it is, first row second column छोड़ दें, माइनस थ्री और प्लस का फोर बन जाएगा क्योंकि दरमियान में साइन माइनस का आता है। अब ये आ जाएगा प्लस का one, first row last column छोड़ दें, वन प्लस फोर, ये आपकी सिंप्लीफिकेशन है। नेक्स्ट टाइम में आप देख सकते हैं six plus two eight, eight three ज़ा ट्वेंटी फोर, माइनस का टू और प्लस का five divide by twenty seven, twenty seven over twenty seven cancel होकर x is equal to one. तो स्टूडेंट y की वैल्यू कैलकुलेट करने का तरीकाकार क्या है कि बेसिकली यहाँ पर ये जो वैल्यूज लिखी गई है ये किस चीज़ की है, ये y के बजाय किसकी लिखी गई है, कैपिटल B यानी B मैट्रिक्स की वैल्यू लिखी गई है, क्योंकि यहाँ पे आपने y की वैल्यू नहीं लिखनी, उस y कोएफिशिएंट की वैल्यूज की जगह आप लोगों ने b मैट्रिक्स की वैल्यू लिखनी है। स्टूडेंट वही स्टेप्स आप लोगों ने क्या करना है, इसको एक्सपेंड डिवाइड किससे करना है, y की वैल्यू निकालने के a के डिटरमिनेंट वो 27 है। तो आप देख सकते हैं टू बाहर, फर्स्ट रो फर्स्ट कॉलम छोड़ दे, वन को माइनस थ्री से करें माइनस थ्री और माइनस टू को टू से करें, ये प्लस फोर इसलिए क्योंकि बाहर दरमियान में भी एक माइनस का साइन आता है। Minus three as it minus three क्यों आया, क्योंकि फार्मूले का नेगेटिव है। बाकी आप देख सकते हैं फर्स्ट रो सेकंड कॉलम छोड़ दें तो minus nine plus ten plus one क्यों आया, क्योंकि फार्मूले का प्लस और वन एज इट इज. तो आप देख सकते हैं उधर वैल्यूज छोड़ने के बाद फर्स्ट रो और लास्ट कॉलम तो सिक्स माइनस फाइव बनता है। इसे मजीद सिंप्लीफाई करें तो two minus three plus one divide by twenty seven और जीरो ओवर ट्वेंटी सेवन और ये किसके बराबर होता है, y is equal to zero. तो स्टूडेंट z की वैल्यू बेसिकली z, ये z के कोएफिशिएंट की वैल्यू, तो ये z की जगह आपने b मैट्रिक्स की वैल्यू लिख देनी है। तो थ्री वन एंड टू। X निकालने के लिए x की वैल्यू की जगह, y निकालने के लिए y की वैल्यू की जगह और z की वैल्यू, z निकालने के लिए z की वैल्यू की जगह b मैट्रिक्स की वैल्यू। आगे आप फर्स्ट रो से अगर आप एक्सपेंड करें, पहले टू बाय लिखेंगे, फर्स्ट रो फर्स्ट कॉलम छोड़ दें, फिर आप माइनस लगा के टू लिखेंगे, फर्स्ट रो सेकंड कॉलम छोड़ दें, आप फिर थ्री लिखेंगे, तो आप फर्स्ट रो थर्ड कॉलम छोड़ दें। तो स्टूडेंट आप लोगों को नजर आ रहा है ये बार बार ये क्वेश्चन मैंने इस तरह एक्सपेंडिंग का करवाया हुआ है। डिवाइड आपने किससे करना है, ए के डिटरमिनेंट यानी ट्वेंटी सेवन से। मजीद सिंप्लीफाई करें तो minus ten minus two plus thirty nine और ये बनता है ट्वेंटी सेवन ओवर ट्वेंटी सेवन। तो स्टूडेंट आपके पास z की वैल्यू क्या आ गई वन। तो हेंस एक्स वन है, वाई जीरो है, जेड वन है। ये तीनों की तीनों वैल्यूज आप इक्वेशन में पुट करके भी देख लें तो तब भी आंसर बराबर आएगा, यानी लेफ्ट साइड पर वैल्यूज पुट करें वो राइट साइड के इक्वल ही आएगा। तो स्टूडेंट क्वेश्चन नंबर वन का सेकंड पार्ट है, ये भी क्रैमर रूल से सॉल्व कर रहे हैं। स्टूडेंट आप लोगों को नजर आ रहा है कि इक्वेशंस दिए हुए हैं और वो इक्वल है, बी मैट्रिक्स की वैल्यू के बराबर दी हुई है। इस इक्वेशन को सबसे पहले हम इसका डिटर्मिनेंट निकालेंगे। मैं स्टूडेंट आपको बता दूं इसमें ए मैट्रिक्स कौन सा है। ए मैट्रिक्स बेसिकली आपके पास two minus one one four two three three minus four and minus one. इसके अंदर जो एक्स मैट्रिक्स है वो बेसिकली क्या है, X one X two and X three. और आप लोगों के पास बी मैट्रिक्स है बेसिकली फाइव एट एंड थ्री। तो स्टूडेंट मैं आपको बता दूं, सबसे पहले हम ए का डिटरमिनेंट इसलिए निकालते हैं क्योंकि हमें पता लग जाए कि इसका सोल्यूशन एग्जिस्ट करता है कि नहीं। तो एक्सपेंड करें फर्स्ट रो से, तो अगर आप फर्स्ट रो से एक्सपेंड करेंगे तो two by first row first column छोड़ दें, माइनस टू ये प्लस का ट्वेल्व, नेक्स्ट माइनस आना है फार्मूले का, पर ये प्लस इसलिए होगा क्योंकि वैल्यू नेगेटिव में। फर्स्ट रो सेकंड कॉलम छोड़ दें तो माइनस फोर माइनस नाइन और इसके बाद प्लस फार्मूले का और वन एज इट इज। तो फर्स्ट रो लास्ट कॉलम छोड़ दें तो वैल्यूज बनती है माइनस सिक्सटीन एंड माइनस का सिक्स, क्योंकि दरमियान में माइनस का साइन। इसे मजीद सिंप्लीफाई करें तो two into ten plus one into minus thirteen plus one into minus का ट्वेंटी टू। इसे मजीद सिंप्लीफाई करें तो ट्वेंटी माइनस थर्टीन माइनस का ट्वेंटी टू और सिंप्लीफाई किया तो ए का डिटरमिनेंट माइनस के फिफ्टीन और वो not equal to zero. It's mean कि आपका सोल्यूशन एग्जिस्ट करता है। तो so solution is possible by Cramer rule. तो आप देख सकते हैं सबसे पहले मैंने x1 निकाला, वहां पे x पहले पार्ट में निकाला था, इसमें x1 निकाला क्योंकि यहाँ पे variable x1, x2 and x3 है। x1 का मतलब है कि आप लोगों ने जो फर्स्ट आपके पास जो कॉफिशिएंट होते हैं वो x1 के होते हैं, तो यहाँ पे x1 की जगह आप लोगों ने किसकी वैल्यू लिखनी है बेटा, कैपिटल B यानी B मैट्रिक्स की वैल्यू लिखनी है, 5, 8 एंड 3। आगे आप लोगों ने डिवाइड करना है ए के डिटरमिनेंट, तो एक्सपेंड करें पहली रो से तो 5 बाहर रखेंगे, फर्स्ट रो फर्स्ट कॉलम छोड़ देंगे, माइनस फार्मूले का आएगा पर वैल्यूज माइनस वन की है, तो फर्स्ट रो सेकंड कॉलम छोड़ दें तो सिंप्लीफाई करें तो माइनस एट और माइनस नाइन, फिर प्लस वन फार्मूले का आ जाएगा, फर्स्ट रो और लास्ट कॉलम छोड़ दें तो ये वैल्यू। एक स्टूडेंट मैं बता दूं जिस रो से आप एक्सपेंड करें वो तो कभी भी नहीं आएगा और जिस कॉलम में वो आ रहा होता है वो कॉलम भी उस वक्त नहीं आता। तो इसको अगर आप सिंप्लीफाई करके माइनस फिफ्टीन से डिवाइड करें तो 50 minus seventeen minus thirty eight divide by minus fifteen वो किसके बराबर होगा, माइनस फाइव ओवर माइनस फिफ्टीन। और मजीद सिंप्लीफाई करें तो एक्स वन किसके बराबर है, वन ओवर थ्री के। स्टूडेंट एक्स टू सिंपल, मैं आपको दोबारा बता दूं, ये आपके दरमियान में जो वैल्यूज लिखी है बेसिकली एक्स टू की थी, तो पर इसकी जगह आप लोगों ने बी मैट्रिक्स की वैल्यू लिखना है और इसे सिंप्लीफाई करेंगे एक्सपेंडिंग बाय फर्स्ट रो के पहले टू बाहर आएगा, फिर माइनस फाइव बाय, फिर वन, माइनस फाइव नहीं है बेसिकली माइनस फार्मूले का फाइव साथ आ जाता है, तो इसको सिंप्लीफाई करेंगे और माइनस फिफ्टीन से डिवाइड करें तो आप देख सकते हैं minus thirty four plus sixty five minus twelve divide by minus का फिफ्टीन। मजीद सिंप्लीफाई करेंगे तो माइनस नाइनटीन ओवर फाइव, ये इसका एक्स टू का आंसर है। Student x three, x three basically क्या है कि आपके पास जो थर्ड कॉलम होता है वो एक्स थ्री की वैल्यू का होता है पर ए मैट्रिक्स में। अब जब आप लोगों ने क्रैमर रूल की मदद से सॉल्व करना है तो यहाँ पे एक्स थ्री की जगह बी मैट्रिक्स की वैल्यू लिखी जाएगी और आप इसको फर्स्ट रो से एक्सपेंड कर दें तो आप लोगों को नजर आ रहा होगा टू बाहर, आप क्या फर्स्ट रो सेकंड को फर्स्ट कॉलम छोड़ दें, ये बन जाता है six plus thirty two plus one कैसे आया, माइनस फार्मूले का है, और फिर आपके पास वैल्यू बन जाती है ट्वेल्व माइनस ट्वेंटी फोर और फिर लास्ट में फाइव को आप सिंप्लीफाई करेंगे तो minus sixteen minus six divided by minus का फिफ्टीन। मजीद सिंप्लीफाई करें तो seventy six minus twelve minus का one ten divide by minus fifteen, तो एक्स थ्री का आंसर बना minus forty six over minus fifteen और मजीद सिंप्लीफाई करें तो एक्स थ्री का आंसर फोर्टी सिक्स ओवर फिफ्टीन। तो ये है student x one, x two and x three का आंसर। ये है क्रैमर रूल के मदद से मैंने जो आप लोगों को first part second part solve करवाया। इसके बाद आप लोगों को नजर आ रहा है इसका जो थर्ड पार्ट है वो मैं खुद सॉल्व नहीं करूंगा, आप लोगों ने सॉल्व करना है। ये असाइनमेंट के तौर पर आपको दिया जा रहा है। एक सिंपल सा क्वेश्चन है, मैट्रिक्स बनाएं, डिटरमिनेंट्स निकालें और एक्स वन, एक्स टू और एक्स थ्री की वैल्यू आप क्रैमर रूल।
आप इस लेक्चर को देखें, लेक्चर को देख के आप लोगों को ये क्वेश्चन सॉल्व आसानी से हो जाएगा, सिर्फ कैलकुलेशन है। Student last question, question number two, इसका एक पार्ट ही मैंने सॉल्व कराना, जो नेक्स्ट पार्ट है वो नेक्स्ट लेक्चर्स में आप लोगों को सॉल्व कराऊंगा। Use matrices to solve the following system, इस सिस्टम को भी सॉल्व करना है। बेसिकली ये जो सॉल्व करना है ये क्रैमर से नहीं है, ये इनवर्स मेथड से मैं सॉल्व करूंगा। स्टूडेंट आप लोग को इक्वेशन नजर आ रही होगी। तो सबसे पहले x one minus two y plus z is equal to minus one, three x plus y minus two z is equal to four and y minus z, इसमें बेसिकली एक्स नहीं है तो zero x plus y minus z is equal to one. तो स्टूडेंट आप इसको सबसे पहले कोशिश किया करें, जो भी क्वेश्चन दिया तो इसको सबसे पहले मैट्रिक्स फॉर्म में कन्वर्ट कर लिया करें। The matrix form of the given system is, तो आप लोगों को नजर आ रहा होगा one minus two one three one minus two zero one and minus one, basically A matrix है। और एक्स वाई जेड ये आपका वेरिएबल मैट्रिक्स है, x is equal to minus one four and one ये आपका बी मैट्रिक्स है। तो स्टूडेंट सबसे पहले, और इसको मैं लिख सकता हूँ A x is equal to B और एक्स को उधर ही रहने दें, ए इनवर्स बी, ये आप लोगों की फर्स्ट इक्वेशन है। आप लोग को नजर आ रहा होगा यहाँ पे आप लोगों ने ए इनवर्स कैलकुलेट करना है और ए इनवर्स बेसिकली होता है adjoint of A over A का डिटर्मिनेंट। तो इसके लिए सबसे इंपॉर्टेंट चीज है कि पहले आप डिटर्मिनेंट देखें, अगर डिटर्मिनेंट आपका आंसर जीरो आ जाता है इट्स मीन कि वो सिंगुलर हो जाता है, फिर सोल्यूशन एग्जिस्ट नहीं करेगा। अगर वो आंसर नॉन जीरो आ जाता है तो इसका मतलब है वो नॉन सिंगुलर है तो सोल्यूशन एग्जिस्ट करेगा। तो where A matrix, X matrix और आप लोगों को बी मैट्रिक्स दिया हुआ है। तो स्टूडेंट ए का डिटरमिनेंट अगर आप सिंप्लीफाई करें तो एक्सपेंड करें बाय आर वन. एक्सपेंडिंग का तरीका वही है, फर्स्ट रो से अगर आप एक्सपेंड करें तो पहले एलिमेंट को बाहर रखें, फर्स्ट रो फर्स्ट कॉलम छोड़ दें, फिर माइनस फार्मूले का, फिर नेक्स्ट वो वैल्यू लिखे माइनस का है तो फिर प्लस हो जाएगा, उसके बाद प्लस वन और फिर आप उसको फर्स्ट रो लास्ट कॉलम छोड़ के आप उसका टू बाई टू का डिटर्मिनेंट ले लें। तो स्टूडेंट आप लोगों को नजर आ रहा है उसकी simplification one minus six plus three किसके बराबर है, माइनस का two is not equal to zero. तो basically inverse of A is possible. Possible इसलिए है क्योंकि इनवर्स एग्जिस्ट कर रहा है, क्योंकि ये नॉन सिंगुलर है। जो नॉन सिंगुलर होता है उसका ही इनवर्स एग्जिस्ट करता है। तो स्टूडेंट यहां पर ए का डिटरमिनेंट माइनस के टू के बराबर आया। तो स्टूडेंट इसके बाद आप लोग निकालेंगे एडजॉइंट। तो बेसिकली एडजॉइंट का फार्मूला क्या होता है, adjoint of A is equal to A C का होल ट्रांसपोज। तो student A C matrix, A C basically क्या होता है, A one one, A one two, A one three, A two one, A two two, A two three, A three one, A three two, A three three. आपने इसको फैक्टर मैट्रिक्स का क्या ले लेना होता है, ट्रांसपोज, तो वो बेसिकली एडजॉइंट के बराबर होता है। तो स्टूडेंट आपको नजर आ रहा है इसमें नौ के नौ एलिमेंट्स आप लोगों ने फाइंड करने कोफैक्टर्स के। तो now A I J is equal to minus one की power I plus J M I J. M I J मतलब माइनस, और माइनस वन की पावर जो है वो नेगेटिव और पॉजिटिव की निशानदेही करेगा कि आपने माइनस लगाना है या प्लस वन लगाना है। M I J, minor I मतलब रो एंड जे मतलब कॉलम, यानी माइनस का मतलब होता है कि आपने डिलीट करना है रो एंड कॉलम को।
तो A one one is equal to minus one की power one plus one M one one, तो माइनस वन की पावर टू बेसिकली वन के बराबर होता है, पॉजिटिव आएगा एम वन वन, यानी first row and first column आप इग्नोर कर दें तो बाकी जो टू बाई टू का टू बाई टू का मैट्रिक्स है तो वो बच जाता है, तो उसका आपने डिटर्मिनेंट लेना है। तो बेटा क्रॉस मल्टीप्लाई करें तो माइनस वन और माइनस फार्मूले का आता है, पर माइनस टू को वन से करें तो ये प्लस टू हो जाता है, तो ये किसके बराबर है, वन के। इसी तरह अब आप लोग ए वन टू निकालेंगे, माइनस वन की power one plus two M one two का आंसर सिंप्लीफाई करें, माइनस वन की पावर थ्री बनती है तो इसलिए मैंने यहाँ पे माइनस लगा दिया, और एम वन टू का मतलब delete first row and second column, तो बाकी जो चार वैल्यूज बचती हैं उसको टू बाई टू के डिटर्मिनेंट लिखे तो सिंप्लीफाई करेंगे तो थ्री आंसर आ जाएगा। स्टूडेंट इसी तरह ए वन थ्री निकालें तो वो थ्री के बराबर, ए टू वन निकालेंगे तो वो माइनस वन के बराबर आएगा। इसी तरह ए टू टू की value minus one, A two three की वैल्यू सिंप्लीफाई की आप लोग को नजर आ रहा है वो माइनस वन के, ए थ्री वन को सिंप्लीफाई करें बिल्कुल सेम मेथड से तो वो थ्री के बराबर, ए थ्री टू को सॉल्व करें उसी मेथड से तो फाइव के बराबर, और लास्ट में थ्री थ्री को सिंप्लीफाई किया है वो सेवन के बराबर। ये बेटा नौ की नौ वैल्यूज जो हैं ये दो, ये तमाम की तमाम वैल्यू स्टूडेंट्स आप लोगों ने क्या करना है एडजॉइंट के फार्मूले में, जो ये मैंने फार्मूला आप लोगों को फिर दोबारा लिख के दिया है, इस फार्मूले में आप लोग A one one, A one two, A one three, A two one, A two two and A two three, A three one, A three two and A three three, इनकी जगह ये वैल्यूज आप पुट कर दें तो आप देख रहे हैं एडजॉइंट ऑफ ए इस चीज़ के बराबर है one minus one three, three minus one five, three minus one and seven. ये एक सिंपल सा एडजॉइंट है, थोड़ा लेंथी ज़रूर है पर है इजी। इसी मेथड से आप लोग को मैंने तमाम क्वेश्चन इनवर्स वाले करवाए हैं, एडजॉइंट भी मिल गया, डिटर्मिनेंट भी। तो आप A inverse is equal to adjoint of A over A का डिटर्मिनेंट, ये तो आप नाइन्थ क्लास से फार्मूला पढ़ते आ रहे हैं। तो स्टूडेंट आप लोगों ने डिटर्मिनेंट की जगह माइनस टू लिख देना है और एडजॉइंट की जगह वो मैट्रिक्स पुट कर देना है। तो ये स्टूडेंट ए इनवर्स है, तो आप लोगों ने ये ए इनवर्स की वैल्यू और वो बी मैट्रिक्स जो आप लोगों को दिया हुआ है वो दोनों की दोनों वैल्यूज आप लोगों ने इक्वेशन नंबर वन में पुट कर देना है। तो putting all the values in equation number one, तो student x is equal to A inverse B है, तो x का मतलब x matrix की वैल्यू और ए इनवर्स बी का मतलब कि ए इनवर्स की जो मैट्रिक्स अभी आप लोगों ने सिंप्लीफाई किया उसकी जगह और बी की जगह बी मैट्रिक्स की वैल्यू पुट कर देनी है। तो स्टूडेंट सबसे पहले आप इन्हें मल्टीप्लाई करेंगे तो आप देख सकते हैं minus one by two as it is, in matrix को इस मैट्रिक्स से आप क्या करेंगे मल्टीप्लाई, ये है थ्री बाई थ्री का और वो है थ्री क्रॉस वन का, इसका मतलब है ये मल्टीप्लाई हो सकते हैं। मल्टीप्लाई करने के लिए फर्स्ट के कॉलम और सेकंड के रो को देखा जाता है कि क्या मल्टीप्लाई इक्वल होंगे तो वो मल्टीप्लाई हो जाते हैं। तो स्टूडेंट इसे मल्टीप्लाई करें तो आप लोग को नजर आ रहा होगा minus one by two, minus one, minus four plus three कैसे आया, फर्स्ट रो को जब फर्स्ट कॉलम से मल्टीप्लाई किया, फिर सेकंड रो को फर्स्ट कॉलम से, फिर थर्ड रो को फर्स्ट कॉलम से आप मल्टीप्लाई करेंगे। तो स्टूडेंट सिंप्लीफाई करें तो माइनस वन ओवर टू और आप देख सकते हैं यह है माइनस का टू और माइनस का टू और ये जीरो, ये क्योंकि सिंप्लीफाई करने से आया माइनस का टू, माइनस का टू एंड जीरो। तो student minus one by two और ये साथ ही आप लोग को नजर आ रहा होगा ये मैट्रिक्स में दिया हुआ है। आपने क्या करना है, सबको माइनस टू से आपने डिवाइड कर देना है। तो स्टूडेंट आप देख सकते हैं कि अगर आप लेफ्ट साइड पे आपको नजर आ रहा होगा मैंने एक्स वाई जेड लिख दिया, बेसिकली वो एक्स मैट्रिक्स की वैल्यू है। तो और राइट साइड पर अगर मैं माइनस टू से तमाम को डिवाइड कर दूं तो ये बनता है वन वन एंड जीरो। तो स्टूडेंट यहाँ पर x बेसिकली वन के बराबर क्योंकि ये इक्वल मैट्रिक्स है, तो y वन के बराबर और z जीरो के, तो ये आप लोगों को नजर आ रहा होगा। Hence x is equal to आप लोगों के पास x और y बेसिकली दोनों की वैल्यू वन वन के बराबर और z यहाँ पर जीरो है। तो स्टूडेंट ये था इनवर्स मेथड का तरीका जिसकी मदद से मैंने ये क्वेश्चन सॉल्व किया। इसके अलावा भी इनवर्स के क्वेश्चन है, इसका सेकंड पार्ट और थर्ड पार्ट, वो क्वेश्चन जो है मैंने नेक्स्ट लेक्चर में आप लोगों को करवाया है कि आपने इनवर्स मेथड की मदद से क्वेश्चंस को सॉल्व करना है। ये तरीकाकार है, इनवर्स इंपॉर्टेंट है और क्रैमर रूल, ये दोनों मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है बोर्ड पॉइंट ऑफ व्यू से। क्रैमर रूल भी आ जाता है पेपर में और इनवर्स मेथड का भी पेपर में आता रहता है क्वेश्चन। इसको सॉल्व करने के लिए आप सबसे पहले इनवर्स के फार्मूले के मुताबिक एडजॉइंट और डिटर्मिनेंट, तो इसको अच्छे तरीके से इसकी प्रैक्टिस करें, क्योंकि जितने बार इसकी प्रैक्टिस करेंगे उतना ही ये क्वेश्चन और अच्छा होता जाएगा। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस में से है, इसके इस चैप्टर में से, इसको जितनी प्रैक्टिस करेंगे उतना ही आपका फ़ायदा होगा। ओके स्टूडेंट, यहाँ तक था हमारा आज का लेक्चर। इसके बाकी जितने भी क्वेश्चन वो हम नेक्स्ट लेक्चर में डिस्कस करेंगे। ओके स्टूडेंट्स, अल्लाह हाफिज़।